चलिए अब चालू करते हैं हमारा next topic, types of matrices. Types of matrices, ठीक है, उसमें हम पहला टाइप्स देखने वाले हैं रो मैट्रिक्स। अच्छा, नाम पर से ही पता चल जाता है यहाँ रो तो होगी होगी, यस डेफिनेटली। मीन्स यहाँ ऐसा मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ एक ही रो हो उसे क्या बुलाते हैं, row matrix. For example, for example मैं कह सकता हूँ कि मैट्रिक्स ए इक्वल टू अगर ऐसा दिया हो वन टू थ्री, ठीक है, तो यहाँ हमें दिख रहा है कि रो कितनी है, सिर्फ वन है, जबकि column one two and column three, three columns है। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, मैंने कहा रो इंटू कॉलम, मतलब वन इंटू थ्री। तो अगर यहाँ पे, ठीक है, इसे मैं अच्छे से लिखूँ तो इसे एम क्रॉस एन के फॉर्मेट में लिख सकता हूँ। तो मैंने क्या देखा, यहाँ एम इक्वल टू वन है, means if in a m cross n matrix m equal to one then it is known as row matrix। या सिंपल भाषा में कहे कि भाई जिसमें एक ही रो हो ऐसे मैट्रिक्स को क्या कहेंगे हम, रो मैट्रिक्स। तो तभी बच्चे ने कहा सर इसी जैसा कोई और मैट्रिक्स है क्या? मैंने कहा हाँ, एक और है कॉलम मैट्रिक्स। बच्चे ने बिना सोचे समझे डायरेक्टली इतना तो अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि भाई सर जिसमें एक ही कॉलम हो वही कॉलम मैट्रिक्स ना। मैंने कहा हाँ तुम सही हो, ठीक है, कि भाई फॉर एग्जांपल अगर कभी आपको A equal to matrix A equal to ऐसा दिया हो वन टू थ्री, तो यहाँ पे मैंने देखा this is row one, this is row two, this is row three, ठीक है, और यहाँ पे कॉलम की बात करें तो सिर्फ एक है, तो ये इसका ऑर्डर क्या होगा, थ्री क्रॉस वन, ठीक है। अच्छा, इसे अगर मैं एम क्रॉस एन के फॉर्मेट में देखूँ तो यहाँ पे एन इक्वल टू कितना है, वन है, एन इक्वल टू वन है, मतलब नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी है यहाँ पे, सिर्फ एक है। तो मैं कह सकता हूँ means the matrix which contain only one column is known as column matrix, या फिर एन इक्वल टू वन हो जिस एम क्रॉस एन मैट्रिक्स में, ठीक है, एम क्रॉस एन ऑर्डर वाले मैट्रिक्स में, उस मैट्रिक्स को हम क्या कहेंगे, कॉलम मैट्रिक्स, ठीक है। चलिए उसके बाद बच्चे ने कहा सर आप एम एन की कंपैरिजन कर रहे हो तो कोई ऐसी बात बताओ जिसमें एम इक्वल टू एन हो। मैंने कहा देखो ऐसे मैट्रिक्स को कहेंगे square matrix. क्या बुलाएँगे, square matrix. मतलब एक सिंपल भाषा में कहे तो जिसमें number of rows and number of column कैसी हो, इक्वल, उसे क्या बना बुलाएँगे, square matrix. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ऐसे कह दूं कि भाई ए इक्वल टू ऐसा मैट्रिक्स दिया हुआ है वन टू थ्री फोर, यहाँ पे हम देख सकते हैं this is row one, this is row two, और यहाँ पे देखा जाए तो this is column one, this is column two. तो इसका ऑर्डर क्या होगा, टू क्रॉस टू। बच्चे को डायरेक्टली दिख रहा है कि यहाँ रो भी कितनी है two, as well as column भी कितनी है टू, ठीक है। इसे मैं एम क्रॉस एन की नज़रों से देखता तो मुझे एम इक्वल टू एन भी दिख जाता, या डायरेक्टली भी मैं कह सकता हूँ कि two rows equal to two column दिया है, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम क्या बुलाएंगे, square matrix. और डायग्रामिकली भी हमें दिख रहा है कि ऐसे देखो बढ़िया से ये थोड़ा सा स्क्वायर जैसा ही दिख रहा है। सर स्क्वायर है तो इसे क्या बुलाएंगे? मैंने बोला देखो ऐसे क्रॉस में देखोगे ना तो हमें एक ही चीज़ याद आती है, डायागोनल। क्या याद आती है? डायागोनल। अच्छा बच्चे ने कहा सर डायागोनल तो इस तरफ भी होती है। मैंने कहा देखो लेफ्ट से राइट तरफ जाते हैं ना तो ऐसी डायागोनल को बुलाते हैं लीडिंग डायागोनल या तो प्रिंसिपल डायागोनल, लीडिंग डायागोनल या तो प्रिंसिपल डायागोनल। अच्छा सर तो ये दूसरी वाले डायागोनल को क्या बुलाएंगे? मैंने बोला उसे बुलाएंगे ऑफ या तो सेकंड डायागोनल। उसे क्या बुलाएंगे? ऑफ डायागोनल या तो सेकंड डायागोनल, ठीक है। तो ये थी कुछ square matrix की बातें जिसमें m इक्वल टू एन था, मतलब number of rows equal to number of column थे। लेकिन साथ में उसी के जैसी एक बढ़िया चीज है जो उससे मिलती जुलती है, rectangular matrix. Rectangular matrix normally square भी एक टाइप का रेक्टेंगल ही है, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ेंगे जिससे हमें आइडिया आ जाए कि भाई if number of rows is not equal to number of column, ठीक है। अच्छा इक्वल हो तो भी चलेगा, लेकिन जब इक्वल ना हो तो अभी मैट्रिक्स को क्या बुलाएंगे? रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। क्या बुलाएंगे? Rectangular matrix. For example, for example matrix A equal to अगर कभी ऐसा आ जाए one two three four five six, यहाँ मैंने देखा यहाँ row one, this is row two, यहाँ पे column one, column two, column three, तो यहाँ पे टू क्रॉस थ्री आ रहा है उसका, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर, ठीक है। तो यहाँ पे टू रोज है एंड थ्री कॉलम है। देखो हमें देखते ही पता चल जा रहा है this is a rectangular matrix. लेकिन अच्छा सर इसमें डायगोनल आएगी? मैंने बोला देखो इसमें वन से फाइव तक जाता है, ठीक है, वन से सिक्स तक नहीं पहुंच रहा है, मतलब लेफ्ट से राइट के एंड तक नहीं पहुंच रहा है, तो हम इसमें डायगोनल ड्रॉ करने की कोशिश नहीं करेंगे। डायगोनल की बात सिर्फ हम square matrix में करेंगे, ठीक है। आगे के मैं types of matrix इसके बाद बढ़ाता हूँ, ठीक है। Thank you.